हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में एकदम सिंपल बेसिक सा टॉपिक आपके लिए लेके आया हूँ। अगर आप iPhone यूज करते हो, कॉन्टैक्ट सेव किए है तो जिस पर्सन के कॉन्टैक्ट आपको नहीं चाहिए वो आप कैसे डिलीट कर सकते हो ये बताने वाला हूँ। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, नीचे लाल वाला बटन है। शॉर्ट सा वीडियो होने वाला है, जल्दी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों iPhone में यहाँ पे आपको अगर कॉन्टैक्ट डिलीट करना है तो बाकी नॉर्मल मोबाइल जैसा ही है, ज़्यादा कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली यहाँ पे फ़ोन ऑप्शन सिलेक्ट कर देना है। फ़ोन ऑप्शन सिलेक्ट करते ही आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट विजिबल हो जाएगा। हो सकता है आप फेवरेट्स पेज पे हो, रिसेंट पे हो, कीपैड पे हो या फिर वॉइस मेल पे हो, आपको सिंपली कॉन्टैक्ट्स ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। जो बॉटम में आपको ऑप्शंस मिलेंगे वहाँ पे आप देख सकते हो जितने भी सारे कॉन्टैक्ट आपके डिवाइस के अंदर सेव हो गए आपको इस पेज के ऊपर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे सिंपली कोई एक पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट अगर आपको डिलीट करना है तो यहाँ पे मैंने दो टेस्ट कॉन्टैक्ट बना के रखे हैं जो दिखाऊंगा डिलीट करके। तो जो भी कॉन्टैक्ट डिलीट करना है वो कॉन्टैक्ट आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो आप देख सकते हो अगर मैं you know press करके रखता हूँ तो यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर पॉपअप मैसेज आ जाएगा, मैसेज या कॉल का। तो यहाँ पे डायरेक्टली डिलीट का ऑप्शन नहीं आएगा जैसे यूजुअली एंड्रॉयड डिवाइसेस में होता है। बट यहाँ पे हमें सिंपली टेस्ट वन यहाँ पे मैंने कॉन्टैक्ट बना के रखा है, तो कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करना है। कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको कॉन्टैक्ट के बेसिक डिटेल्स यहाँ पे देखने मिल जाएगा। बट यहाँ पे कहीं पे भी डिलीट का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। आप देख सकते हो send message, share contact, add to favourite, add to emergency contact, share my location, block this caller, ये ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। और ऊपर के साइड पे मैसेज एंड कॉल का ऑप्शन है। बट यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिलीट करने का ऑप्शन इस पेज के ऊपर नहीं है। तो सिंपली आपको एडिट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे एडिट के ऊपर क्लिक करने के बाद हम जो है मेन एडिट सेक्शन में आ जाएंगे कॉन्टैक्ट के। तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, सबसे नीचे, और at the end of this page आपको यहाँ पे डिलीट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। तो जैसे ही मैं डिलीट कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ यहाँ पे पॉपअप मैसेज आ जाएगा बॉटम से, डिलीट कॉन्टैक्ट या फिर कैंसिल। अगर मैं कैंसिल करता हूँ तो ऑब्वियसली ये मैसेज या फिर ये कॉन्टैक्ट जो है डिलीट नहीं होगा। तो डिलीट कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे कॉन्टैक्ट सक्सेसफुली डिलीट हो चुका है। तो टेस्ट वन जो कॉन्टैक्ट था हमने डिलीट किया है। तो यही सिंपल तरीका है, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस यहाँ पे कोई कॉन्टैक्ट डिलीट करना है वो सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पे जाना है। एडिट ऑप्शन पे जाने के बाद आपको स्क्रॉल कर देना है सबसे नीचे, और सबसे नीचे आपको यहाँ पे डिलीट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलेगा। उसके ऊपर टैप करके आपको फिर से एक बार डिलीट कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और आपका कॉन्टैक्ट जो है सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही था। I hope आप सभी को पता चल गया होगा कि सिंपल स्टेप्स का फॉलो करके आप कॉन्टैक्ट जो है आपके डिलीट कर सकते हो।